बात करते हैं Bangladesh टूर ऑफ NewZealand. पहला Test match हो रहा है Bangladesh vs Newzealand का और भाई क्या जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है Bangladesh ने। मतलब कि जब भी कोई एशियन टीम जाके ये बाहर के मुल्कों में सेना कंट्रीज में जाके अच्छा परफॉर्म करती है ना, तो मुझे पर्सनली बड़ी खुशी होती है, मुझे बड़ा मजा आता है देखने का। और इसी तरह से Bangladesh ने दिखाया है, मतलब कि विदाउट शाकिबुल हसन, विदाउट तमीम इकबाल, एक यंग नई टीम Bangladesh की उठ रही है और तैयार हो रही है। और उस टीम ने जाके आज जो परफॉर्मेंस दी है फर्स्ट innings के अंदर 401 रन बना दिए हैं। अभी सिर्फ इनके 6 आउट हैं और आगे ये लग रहा है कि 500 रन भी कर जाएंगे। Super performance by Mominul haque. इसके अलावा लिटन दास, मतलब कि लिटन दास इनको ऐसा जबरदस्त प्लेयर मिल गया, इतनी जबरदस्त innings खेला, हमने देखा पाकिस्तान के खिलाफ भी उसने बहुत अच्छा खेला, उसके बावजूद बावजूद अब वो NewZealand के अंदर गया, NewZealand कंडीशन के अंदर वो स्कोर कर रहे हैं, मतलब कि खुशी होती है देख के इतनी अच्छी परफॉर्मेंस Bangladesh की। मैं चाहता था कि ये दोनों के दोनों सेंचुरी करें, Mominal haque और लिटन दास, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये आउट हो गए। लेकिन अगर यहाँ पे आप Bangladesh की पोजीशन देखें तो अच्छी नजर आ रही है, लेकिन ये Test match लग रहा है कि ड्रा हो जाए। लेकिन अगर Bangladesh की हमें पता है बॉलिंग कितनी जबरदस्त है, इनके पास बड़ा जबरदस्त स्पिन अटैक है, फास्ट बॉलर भी अच्छे इनको मिल रहे हैं। लेकिन अगर Bangladesh को ये Test match जीतना है तो Bangladesh को चाहिए कि ज्यादा लीड दे दे और NewZealand को जल्दी से आउट कर दे, ताकि इनको चेस करना ही ना पड़े। अंडर जितना भी लीड का होगा उसी लीड के अंदर ये आउट कर दे। लेकिन बड़ी जिसको कह सकते हैं ना अच्छी परफॉर्मेंस आज Bangladesh ने दी है, खुशी हुई है देख के Bangladesh की टीम को। ऊपर से टॉप ऑर्डर से लेके सिवाय एक ओपनर के, दूसरे ओपनर ने बड़ा जबरदस्त मारा, उसके बावजूद बाद जो इनका सीनियर प्लेयर था मुशफिकुर रहीम वो नहीं चला, लेकिन उसके बावजूद जो बाकी बंदे थे नए बंदे उन्होंने परफॉर्मेंस दी है, तो खुशी हुई है देख के। अब ये देखो NewZealand के अंदर जीतना कोई आसान चीज नहीं होती। अगर Bangladesh इस मैच को ड्रा भी कर देता है तो ये मतलब Bangladesh की जीत है, लेकिन मुझे लग रहा है कि Bangladesh एक अपसेट मारने वाला NewZealand को, और अगर Bangladesh ने मार दिया तो Bangladesh ये बात देख ले कि पाकिस्तान क्या, इंडिया क्या, कोई टीम ऐसी नहीं है जो NewZealand को जाके हरा कर आई हो। तो Bangladesh के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि ये सीरीज को विन करे। मैं चाहता हूं पर्सनली कि Bangladesh अच्छा परफॉर्म करे, क्योंकि Bangladesh बहुत जबरदस्त लग रहा है खेलते हुए, खुशी हुई है देख के। ऐसी ही Cricket हम चाहते हैं Bangladesh से कि इतना अरसा हो गया इनको Cricket के अंदर ही हमने देखा है कि अक्सर इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस देते हैं लेकिन कंसिस्टेंसी इनके अंदर नहीं है। अच्छी परफॉर्मेंस देने के बावजूद ये हार जाते हैं। तो मैं चाहता हूं कि Bangladesh की टीम ऐसी ही परफॉर्मेंसेस दे और ऐसे ही अच्छा खेले। तो बड़ा जबरदस्त टूर चल रहा है, इस टूर को भी कवर करेंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट डे फिर हाजिर होंगे। आज की वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज।